Good morning students. Thermodynamics में आज हम स्टैट्स स्टैटिस्टिक्स का अध्ययन कर रहे थे और इसी के अंतर्गत हम नेक्स्ट ले रहे हैं कला निर्देशाकाश फ़ेज़ स्पेस, जिसका इंट्रोडक्शन हमने पिछले लेक्चर में कर लिया था। तो जिस तरह से कार्तीय निर्देशांक पद्धति में किसी पॉइंट की पोजीशन को बताने के लिए, उसकी स्थिति को बताने के लिए तीन निर्देशांकों की आवश्यकता होती है, एक्स वाई जेड। कार्तीय निर्देशांक पद्धति में हम तीन निर्देश अक्ष लेते हैं, एक मूल बिंदु लेते हैं और किसी भी पार्टिकल की पोजीशन को इन तीनों जो निर्देश अक्ष हैं इनके सापेक्ष दूरियों के रूप में हम बताते हैं। इसी तरह से जब स्टैटिस्टिक्स में हम बात करते हैं किसी सिस्टम की स्टेट को बताने के लिए, उसकी अवस्था को बताने के लिए, तो यहाँ पर हम पोजीशन स्पेस के साथ साथ मोमेंटम स्पेस की भी बात करते हैं। मतलब जो स्थिति आकाश है या हम बात करें कि जिस तरह से हम किसी पार्टिकल की पोजीशन बताते हैं तो हम निर्देशांकों का उपयोग करते हैं, उसी तरह से हम यहाँ पर निर्देशांक, स्थिति निर्देशांकों के साथ साथ संवेग निर्देशांकों को भी सम्मिलित करेंगे। तो यहाँ पर किसी पार्टिकल की या किसी सिस्टम की स्टेट को बताने के लिए हम छः कोऑर्डिनेट्स का यूज़ करते हैं, X Y Z, V X V Y V Z, और यहाँ पर जो वेलोसिटी है V X V Y V Z, इनकी जगह हम संवेग निर्देशांकों का भी उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि उसमें सिर्फ द्रव्यमान का ही डिफरेंस आता है। तो मास जो होता है पार्टिकल का, उससे मल्टीप्लाई करेंगे तो संवेग के कोऑर्डिनेट हमें मिल जाएँगे। तो इस तरह से देखिए कि इसी को जिसमें जिस आकाश में हम इन छह निर्देशांकों का उपयोग करेंगे, उसी निर्देशांक निर्देश अक्ष को हम या निर्देश आकाश को हम कला निर्देशाकाश भी कहते हैं। कला निर्देशाकाश में अगर किसी आयतन को हमें डिफाइन करना है तो उसके लिए मुझे उसकी जो भुजाएँ हैं वो इस तरह से लेनी पड़ेंगी, D X D Y D Z, D P X D P Y D P Z, और उसका जो आयतन होगा वो इन अल्पांशों के गुणनफल के बराबर होगा। तो यहाँ पर जो ये अवकल हैं D X D Y D Z, D P X D P Y D P Z, ये बहुत ही हम मान रहे हैं अल्प इनकी वैल्यू है, क्वांटिटी जो है ये इनकी बहुत कम लंबाई है। तो ये जो अवकल हैं, ये निकाय के जो विस्तार है, जितना बड़ा सिस्टम होगा उसके कंपैरिजन में बहुत ही स्मॉल होते हैं। लेकिन ये इतने इनफ बड़े भी होते हैं कि इनके अंदर जो निरूपक बिंदु हैं या हम कहें कि अणुओं का जो रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट्स होते हैं, उनका नंबर बहुत ज़्यादा मिलता है। तो इसका जो आयतन होगा, इस कोष्ठिका, अच्छा इसको हम क्या कहते हैं, कोष्ठिका कहते हैं, सेल कहते हैं। एक सेल जो क्यूब के आकार की है, जिसकी लंबाई डी एक्स डी वाई, भुजाओं की लंबाई D x D Y D Z, D P x D P Y और डी पी जेड होती है, उस कोष्ठिका के आयतन को हम कैपिटल एच से रिप्रेजेंट करेंगे यहाँ। और गैस के प्रत्येक अणु का कला निर्देशाकाश में अपना एक रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट या निरूपक बिंदु होता है। तो इस जो एच आयतन में बहुत ज़्यादा, बहुत आ, सारे रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट्स होते हैं और इन रिप्रेजेंटेटिव पॉइंट्स को हम कला बिंदु या फेज पॉइंट्स भी कहते हैं। तो देखिए, अगर हम घनत्व निकालें कि इन कोष्ठिकाओं में नंबर डेंसिटी कितने कला बिंदु होंगे पर इकाई आयतन, तो हम क्या करेंगे, इसे हम रो से डिफाइन कर रहे हैं, तो रो इक्वल्स टू होगा, हमने मान लिया कि अगर कोष्ठिकाओं को हम वन टू थ्री इस तरह से नंबरिंग करें और उनके संगत कोष्ठिकाओं में कला बिंदुओं की संख्या को हम N one N two N three इस तरह से डिफाइन करें, तो प्रति एकांक आयतन कला बिंदुओं की संख्या या घनत्व कला निर्देशाकाश में घनत्व कितना होगा, इसे हम रो से लिख रहे हैं, तो रो इक्वल्स टू होगा number of face points upon volume of the cell. तो number of face points in ith cell, ith cell में नंबर ऑफ फेस पॉइंट्स हमने एन आई माने हैं और फेज सेल का जो आयतन है वो एच है, कैपिटल एच, तो रो इक्वल्स टू होगा एन आई अपॉन एच। यहाँ जो रो होगा वो आईवी कोष्ठिका, क्योंकि ये आईवी कोष्ठिका के लिए हम निकाल रहे हैं, तो आईथ कोष्ठिका के जो छः कोऑर्डिनेट्स हमने माने हैं उनका कोई फंक्शन होगा। और देखिए इसमें व्यापक रूप से अगर हम कहें कि एफ स्वतंत्रता की कोटियाँ हों, अगर किसी निकाय के लिए एफ डिग्रीज ऑफ फ्रीडम है, तो उसके लिए हमें एफ ही स्थिति निर्देशांक लेने होंगे और एफ ही संवेग निर्देशांक लेने होंगे। तो Q1, Q2, Q3 ये स्थिति निर्देशांकों को व्यक्त कर रहा है, तो Q1 से लेकर QF तक स्थिति निर्देशांक लेंगे हम उस सिस्टम को डिफाइन करने के लिए, और F ही संवे, संवेग निर्देशांक लेंगे P1 से लेकर PF। तो निकाय की किसी अवस्था को टोटल 2F विमीय कला निर्देशाकाश में हम बिंदु Q1, Q2, QF, P1, P2, PF से निरूपित किया जाएगा। कहने का मतलब ये हुआ कि जितने डिग्रीज ऑफ फ्रीडम होंगी उतनी ही विमाएँ हमें उस निर्देश आकाश में लेनी होगी उस सिस्टम को परिभाषित करने के लिए, उसकी अवस्था को परिभाषित करने के लिए। तो इस कला निर्देशाकाश में प्रत्येक कोष्ठिका का जो आयतन होगा, जो कि जिसमें एफ डिग्रीज ऑफ फ्रीडम है, तो उसका आयतन एच हम देंगे D Q one, D Q two, D Q three से D Q F into D P F, P one, D P two, D P F. इस प्रकार निकाय के किसी भी अवस्था का वर्णन कला निर्देशाकाश में उस कोष्ठिका पर निर्भर होगा जिसमें अवस्था से संबद्ध कला बिंदु स्थित है कि आ, हम किस बिंदु की, किस एटम की या किस मॉलिक्यूल की अवस्था की हम बात कर रहे हैं, तो उस अवस्था निकाय की अवस्था का वर्णन किस पर डिपेंड करेगा, उस फेज स्पेस में उस कोष्ठिका पर निर्भर करेगा। तो चिरसम्मत विवरण में कला निर्देशाकाश में कोष्ठिका क्वांटम यांत्रिकी विवरण में क्वांटम अवस्था के ही अनुरूपी होती है। तो देखिए क्वांटम यांत्रिकी में हम एक ये हाइजेनबर्ग सिद्धांत के अनुसार delta Q one delta P one जो हाइजेनबर्ग अनिश्चितता का सिद्धांत है, तो जो स्थिति में अनिश्चितता है और संवेग अनिश्चितता है उनका गुणनफल हमेशा H upon two Y two pi से ज़्यादा या इक्वल होता है। तो यहाँ पर हम इसको अगर एच अपॉन टू पाई को एक नियतांक के रूप में हमने मान लिया H naught, delta Q one into delta P one लगभग बराबर हम ले सकते हैं एच नोट के, और इसकी विमा प्लांक के नियतांक की विमा के समान ही है। तो इसके आधार पर हम जो वॉल्यूम होगा फेज सेल का इसको लिख सकते हैं जी एच नोट की पावर एफ, क्योंकि delta Q one delta P one अगर हम कह रहे हैं कि एफ स्वतंत्रता की कोटियां हैं और डेल्टा क्यू वन भी जो स्थिति निर्देशांक है वो भी एफ नंबर होंगे और डेल्टा पी भी कितने होंगे, पी वन से लेकर पी एफ तक होंगे। तो वन वन वाला जो इंडिसेस का मल्टीपल होगा इसको हमने एच नोट ले लिया। इसी तरह delta Q two delta P two होगा वो भी क्या हो जाएगा, एच नोट हो जाएगा। इसी तरह से हमारे पास कितने एच नोट आ जाएंगे, एफ तक, कितने टाइम्स मल्टीप्लाई होगा, एफ टाइम मल्टीप्लाई होगा। तो ये हो गया मेरा एच नोट की पावर एफ। यहाँ पर जी जो है कोष्ठिका में स्थिरों की संख्या होगी, ठीक है, यहाँ पर जी क्या है कि कितने सब लेवल्स उस कोष्ठिका में हैं, तो उससे हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तीन स्वतंत्रता की कोटियाँ होंगी तो एच की जो वॉल्यूम होगा सेल का वो हो जाएगा जी एच नोट की पावर तीन। यहाँ पर तीन क्या है, स्वतंत्रता की कोटियाँ हैं जो कि छः विमीय निर्देशाकाश में होंगी। इस तरह से देखिए, अगर हम एक विमीय आवर्ती दोलक की गति पर विचार करें तो उसकी जो एनर्जी होती है किसी टाइम पर वो हम देते हैं half M V X square plus half K X square, अगर एक्स डायरेक्शन की मोशन की हम बात कर रहे हैं तो। यहाँ पर we x जो है दोलन का रेखीय वेग का एक्स घटक है और एक्स जो स्मॉल एक्स है वो एक्स अक्ष के अनुदिश डिस्प्लेसमेंट है, ये कांस्टेंट है और जो कुल गतिज ऊर्जा है वो half M V X square से यहाँ पे शो हो रही है और स्थितिज ऊर्जा हाफ के एक्स स्क्वायर है। इस दोलक की मूल आवृत्ति न्यू, जहाँ पर न्यू इक्वल्स टू क्या होती है, one upon two pi root K upon M. चूँकि रेखीय संवेग का एक्स घटक P X equals to M V X होता है तो हम जो गतिज ऊर्जा वाली टर्म है इसको पी एक्स की टर्म में रख देंगे। ई इक्वल्स टू होगा P X square upon two M plus half K X square. इसको हम इलिप्टिकल मोशन की इक्वेशन में रखें, इलिप्स की इक्वेशन के फॉर्म में रखें तो हम क्या करेंगे, ई से पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे तो हमें मिलेगा P X square upon two M E plus K X square upon two E that is equal to one. ये जो इक्वेशन है ये इलिप्स की इक्वेशन हमें बताती है। ये इस फॉर्म में है X square upon B square plus P X square upon A square equals to one. यहाँ पर ए स्क्वायर जो है वो है two M E and B square को हमने माना है टू ई अपॉन के। अतः नियत ऊर्जा ई के लिए इक्वेशन तीन कला निर्देशाकाश के एक्स पी एक्स तल में एक इलिप्स को निरूपित कर रही है। तो देखिए जैसा कि डायग्राम से यहाँ पर शो हो रहा है कि इसकी जो दीर्घ अक्ष है, अर्ध दीर्घ अक्ष एक्स डायरेक्शन में, उसका मान है root two E upon K. इसी तरह से जो अर्ध लघु अक्ष है उसका मान है रूट टू ई। कला निर्देशाकाश में निश्चित ऊर्जा ई का एक यूनिक पॉइंट होगा जो कि एक ट्रैजेक्टरी की रचना करता है। फलस्वरूप इस ट्रैजेक्टरी को एक दूसरे को प्रभावित नहीं कर सकते हैं। इस दीर्घवृत्त का कला निर्देशाकाश में क्षेत्रफल हम निकालेंगे। ए इक्वल्स टू होता है pi multiply by A into B.
पाई इंटू अर्ध दीर्घाक्ष इंटू अर्ध लघ्वाक्ष। तो इनको हम मल्टीप्लाई कर देंगे ए और बी को तो हमें मिलेगा ई अपॉन न्यू। ये जो इसका क्षेत्रफल मिला दीर्घवृत्त का, ये हमें मिला ई अपॉन न्यू। यह क्षेत्रफल ऊर्जा के ज़ीरो से ई तक मानों के लिए कला आकाश को निरूपित कर रहा है। यदि ऊर्जा ई से ई प्लस डी ई के मध्य होती तो क्षेत्रफल क्या हो जाता? डी ए हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो D A equals to two pi root M upon K D E. तो ये जो क्षेत्रफल है, ये इस डायग्राम में शेडेड रीजन में दिखाया गया है। तो ये जो डी ए होगा, ये इसका मान है two pi root M upon K D E, जो कि शेडेड रीजन के द्वारा यहाँ दिखाया गया है। इस कला आकाश में capital H equals to H होगा, क्योंकि यहाँ पर डिग्रीज ऑफ़ फ्रीडम केवल वन है, क्योंकि एक्स डायरेक्शन की हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एफ़ की वैल्यू वन है। अतः कोष्ठिकाओं की संख्या जो होगी उसे हम निकालेंगे कैसे कि टोटल जो क्षेत्रफल है डी ए अपॉन एक कोष्ठिका का क्षेत्रफल, तो डी ए अपॉन एक कोष्ठिका का क्षेत्रफल होता है एच, तो D A upon H that is equal to D A upon H जब हम निकालेंगे तो ये हमारा होगा D E upon H into nu. इस जो ऊपर वाली इक्वेशन है हमारी ए की, A equals to since E upon nu था तो डी ए अपॉन एच हो जाएगा D E upon H nu. तो ये हमें उस कोष्ठिका में, उस आयतन में या क्षेत्रफल में कुल कोष्ठिकाओं की संख्या को निरूपित करेगा। नेक्स्ट लेक्चर में हम micro states and macro states के बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।